हेलो प्रिय छात्रों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आप सभी का जो यूपी बोर्ड का एग्ज़ाम होने वाला है उसका डेट क्लियर हो गया है। दोस्तों, इसमें High school एवं Intermediate का एग्ज़ाम कब है और कितने शिफ्ट में एग्ज़ाम हो गए, सबका डाउट यहाँ पे क्लियर होगा। बस आप वीडियो में स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक बने रहें। दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, High school एवं Intermediate का जो एग्ज़ाम होगा वो 24 अप्रैल से आपका स्टार्ट होगा। फर्स्ट पॉइंट तो आप ये ध्यान रखिए कि आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है 24 अप्रैल से स्टार्ट होगा। सेकेंड पॉइंट पर आप याद रखिए, जो High school का एग्ज़ाम होगा फर्स्ट शिफ्ट में आठ बजे से लेकर ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट तक होगा, जबकि जो सेकेंड शिफ्ट में आपका Intermediate का एग्ज़ाम होगा ये दो बजे से लेकर पाँच बजकर पंद्रह मिनट तक होगा। इस पॉइंट को याद रखिए। चलिए आप देख लेते हैं किस डेट में कौन सा एग्ज़ाम पड़ेगा। देखिए, 24 अप्रैल से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होगा, जिसमें आपका शनिवार दिन पड़ेगा और इसमें जो है आठ बजे से लेकर ग्यारह पंद्रह तक आपका एग्ज़ाम होगा। फर्स्ट पेपर आपका होगा हिंदी, जबकि Intermediate का जो एग्ज़ाम होगा दो बजकर दो बजे से लेकर पाँच पंद्रह तक होगा। इसमें भी इनका जो फर्स्ट पेपर होगा हिंदी, समान हिंदी होगा। चलिए नेक्स्ट पेपर देख लेते हैं। नेक्स्ट पेपर आपका कब है? 26 अप्रैल को। 26 अप्रैल को सोमवार का दिन पड़ेगा और High school का जो पेपर होगा उसमें अरबी फारसी होगा, जबकि Intermediate का जो एग्ज़ाम होगा संगीत गायन, संगीत वरदान, नृत्यांकला होगा। और High school का एक पेपर होगा संगीत गायन, जो दो बजे से लेकर पाँच पंद्रह तक होगा। इसमें Intermediate का जो एग्ज़ाम होगा कृषि शास्त्र, ये सब होगा। दोस्तों इन सभी को आप पढ़ लीजिएगा, आप pdf डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आपका नेक्स्ट पेपर कब है। सत्ताईस अप्रैल। सत्ताईस अप्रैल को जो मंगलवार का दिन पड़ेगा, इसमें जो High school का जो पेपर होगा फर्स्ट पाली में गृह विज्ञान होगा, केवल बालिकाओं के लिए गृह विज्ञान होगा। जबकि नेक्स्ट देखते हैं Intermediate का जो एग्ज़ाम होगा वो सत्ताईस तारीख को, उसमें उर्दू होगा, गुजराती, पंजाबी, बंगला, मराठी, आसामी, ये जितनी भाषाएं हैं इनका एग्ज़ाम होगा। और जो शाम के जो Intermediate का सेकेंड शिफ्ट में दो बजकर दो बजे से लेकर पाँच पंद्रह तक जो एग्ज़ाम होगा उसमें बही खाता तथा लेखाशास्त्र जिसका होगा उनका होगा, भूगोल का होगा। चलिए नेक्स्ट अगला पेपर आपका होगा बुधवार। बुधवार के दिन यानी 28 अप्रैल को, 28 अप्रैल को जो Intermediate का होगा एग्ज़ाम चित्रकला रंजन कला होगा और जो होगा सैन्य विज्ञान, Intermediate का सैन्य विज्ञान होगा। जबकि सेकेंड पाली में High school का कंप्यूटर होगा, और Intermediate के जो छात्र होंगे उसमें व्यापारिक संगठन एवं पत्र व्यवहार, इन सब का गृह विज्ञान का होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट पेपर आपका है उनतीस अप्रैल। उनतीस अप्रैल यानी बृहस्पतिवार के दिन। बृहस्पतिवार के दिन फर्स्ट पाली में जो एग्ज़ाम होंगे High school के, उसमें गुजराती जिनका सब्जेक्ट गुजराती होगा, उर्दू होगा, पंजाबी होगा, ये सब सब्जेक्ट होंगे, इसको देख लीजिएगा दोस्तों। तेलुगु, मलयालम, नेपाली, इन जिसका भाषा होगा उनका एग्ज़ाम होगा। और Intermediate के जो छात्र हैं उनका चित्रकला होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। आपका Intermediate जो सेकेंड पाली में High school के छात्रों का संगीत वादन होगा और अर्थशास्त्र, वाणिज्यिक, भूगोल, जिनका जिन छात्रों का ये सब्जेक्ट होगा उनका सेकेंड पाली में एग्जाम होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। आपका शुक्रवार के दिन, शुक्रवार के दिन यानी तीस अप्रैल, तीस अप्रैल को जो High school के छात्र हैं उनका अंग्रेजी होगा, जबकि Intermediate के जो छात्र हैं फल एवं खाद्य संरक्षण, पाकशास्त्र, परिधन, इन ये जिनका विषय होगा उनका होगा। चलिए Intermediate का देख लेते हैं अन्य सब्जेक्ट। ये Intermediate का सेकंड पाली में, सेकंड पाली में होगा। Intermediate के जो छात्र हैं उसमें कंप्यूटर होगा, द्वितीय प्रश्न पत्र ये सब पूछे जाएंगे। और आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं शनिवार के दिन, शनिवार के दिन जो है छात्र वाणिज्यिक, मतलब High school में जिसके वाणिज्यिक हो उनका पेपर होगा, पाली, अरबी, फारसी होंगे। जबकि चलिए आगे नेक्स्ट देखते हैं, ये इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है सोमवार। सोमवार के दिन यानी तीन मई 2021 को, तीन मई 2021 को सामाजिक विज्ञान High school के जो छात्र हैं उनका सामाजिक विज्ञान होगा, जबकि Intermediate के छात्र हैं, इसको आप पढ़ लीजिएगा दोस्तों pdf में। चलिए नेक्स्ट, ये Intermediate के जो छात्र हैं सेकेंड पाली में अधि पोषण तत्व, कृषि भौतिक, जलवायु विज्ञान तृतीय प्रश्न पत्र होंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं मंगलवार के दिन, मंगलवार में चार मई को, चार मई को कृषि होगा। चार मई को जो High school के छात्र हैं उनका कृषि यानी जो छात्र कृषि सब्जेक्ट लिए होंगे उनका होगा। और Intermediate में जो होंगे उनका High school में जो होंगे तो मानव विज्ञान, रिटेल ट्रेडिंग होगा, जबकि जो Intermediate के छात्र होंगे उनका रसायन विज्ञान, इतिहास यानी कि जिनका सब्जेक्ट रसायन विज्ञान होगा ये पेपर होंगे, इतिहास के होंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है पाँच मई। पाँच मई यानी बुधवार के दिन, बुधवार के दिन जो High school के छात्र हैं उनका विज्ञान का प्रश्न होगा और जो Intermediate के छात्र हैं उनका औद्योगिक संगठन होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आपका नेक्स्ट आपका है आठ मई। अब सीधे आठ मई को एग्जाम होगा, शनिवार का दिन पड़ेगा। आठ मई को High school के जो छात्र हैं उनका संस्कृत जो सब्जेक्ट संस्कृत होगा उनका होगा, और Intermediate के छात्र हैं ये सब सब्जेक्ट है, आप पढ़ लीजिएगा।
नेक्स्ट देखते हैं आपका सोमवार, यानी कि 10 मई। 10 मई यानी सोमवार के दिन आप सभी का गणित यानी High school के जो छात्र हैं उनका गणित का प्रश्न पत्र होगा और गणित तथा प्रारंभिक सांख्यिकी ये सब सब्जेक्ट होता होगा। और Intermediate के जो छात्र होंगे जिनका समाजशास्त्र होगा उनका ये पत्र, उनका ये प्रश्न पत्र होगा। चलिए ये सब पढ़ लीजिएगा दोस्तों, बस मेन मेन आपको बता दे रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सब सब्जेक्ट क्लियर हो जाते हैं। यहाँ देखते हैं आपका कि 12 मई यानी बुधवार के दिन, 12 मई बुधवार के दिन ये सब Intermediate के सब्जेक्ट आप सभी लोग पढ़ लीजिएगा। दोस्तों ये pdf आप इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं और इस pdf को अपना सब्जेक्ट लिख लीजिए और उसके चिपका लीजिए और अपनी तैयारी में लग जाइए, इसलिए कि अब ज़्यादा समय नहीं बचा है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.